41 कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स जो है दिए हुए हैं, उनका जो एवरेज है वो आपको दिया हुआ है 49। तो आपको बताना है कि इसमें लार्जेस्ट नंबर जो है वो क्या होगा। देखिए इतना आसान सवाल है कि आप इसको ओरली मार्क कर सकते हो। मैं समझाता हूँ, कभी भी इस तरह के सवाल अगर आपको दिखे exam में, कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स 41, ये कहाँ से शुरू हो रहे हैं यही इन्होंने नहीं बताया, कोई टेंशन मत लेना। देखो ध्यान से, आप एक से ही हमेशा शुरू करो, 1 3 5 7 ऐसे करके आप नंबर लेते हो ना, अगर ध्यान देना मैं क्या कहने जा रहा हूँ, जो ऑड नंबर्स का एवरेज होता है, अगर दो ऑड नंबर आपने लिए तो दो होता है एवरेज, तीन ऑड नंबर्स लिए कंसेक्यूटिव शुरुआत से तो 3 होता है एवरेज। यानी जो एवरेज होता है फर्स्ट एन ऑड नंबर्स का वो एन ही होता है। 10 ऑड नंबर ले लेना पहले तो उनका एवरेज क्या होगा, 10 होगा। ठीक है, ये एक बेसिक चीज़ है जो आपको कहीं ना कहीं आनी चाहिए। अब ध्यान से देखना, अगर मैंने इस प्रोसेस में 41 ऑड नंबर्स लिए तो 41 ऑड नंबर्स का एवरेज क्या होगा सर, 41 होगा। ठीक, ये स्टैंडर्ड रिजल्ट है जो आपको पहले से आता है, आना चाहिए, नहीं आता है तो। अब मैं यहाँ 41 ऑड नंबर लिखना चाहता हूँ, कभी गलती मत करना, कैसे जल्दी से लिखना है देखो, 41 ऑड नंबर लिखना है तो पहले 41, 41 even number, positive even number के बारे में सोचो। ठीक है, क्योंकि देखो 2 पहला पॉजिटिव इवन नंबर है, उससे एक कम होता है पहला ऑड नंबर, और अल्टरनेट आते हैं लोग। तो अगर मैं 41 ऑड नंबर के बारे में सोचता हूँ, इवन नंबर के बारे में सोचता हूँ पॉजिटिव, तो वो कितना होगा 82, 82 से एक कम होगा 81, यानी ये होगा आखिरी नंबर। क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि लार्जेस्ट नंबर पूछ रहा है, लेकिन क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि भैया जो एवरेज है वो 49 है, एवरेज 49 है, इसका मतलब ये वैल्यू 49 है, यानी 8 ज्यादा है। अब आपको पता है आपका नंबर कहाँ से शुरू हो रहा है, हर नंबर को 8 8 बढ़ा दो तब एवरेज क्या होगा, 8 बढ़ जाएगा, खत्म। तो ये नंबर क्या हो जाएगा, 81 प्लस 8 89। ये बेनिफिट होता है जब आप क्वेश्चन को ऐसे करते हो। आप कभी भी कंसेक्यूटिव इवन नंबर दे दें, कंसेक्यूटिव ऑड नंबर दे दें, आपको शुरुआत करनी है फर्स्ट, यानी 2 से शुरू करो, इवन नंबर की बात करें, बाद में एवरेज को देख के करेक्शन कर लो। अगर यहाँ एवरेज 8 ज्यादा तो सारे नंबर को 8 8 बढ़ा दो, वो नया सीरीज मिल जाएगा जो आपको चाहिए और आसानी से आपका उत्तर लग जाएगा बिना किसी टेंशन के। तो आप डायरेक्टली सोचना मत शुरू कर दो कि 41 ऑड नंबर है, उनका एवरेज 49 है तो कहाँ से शुरू करें, समय बर्बाद मत करो, ऐसे करो, मेंटली कर पाओगे आप questions को।